एवरीवन फ्रेंड्स, आज का हमारा वीडियो थूजा प्लांट पर है। इसको Morpankhi plant भी बोलते हैं और इसको विद्या पढ़ाई प्लांट के नाम से भी जाना जाता है। जो उनकी गर्मियों में इसका ध्यान कैसे रखें कि ये पौधा हरा भरा रहे, आपका पौधा ख़राब ना हो, सूखे ना, तो उस पर ही पूरा वीडियो बनाया है आज, तो पूरा वीडियो देखिएगा और मेरे जो बताए टिप्स है उन्हें फॉलो ज़रूर करिएगा, तो आपका पौधा गर्मियों में भी काफ़ी हरा भरा रहेगा। इस पौधे को जब भी आप नर्सरी से लेके आए तो इसे मिट्टी के पॉट में ही लगाएं, प्लास्टिक के पॉट में ना लगाएं। इसकी कटिंग भी लग जाती है, इसे सीड से भी ईजिली ग्रो कर सकते हैं हम। भी आप नर्सरी से पौधा लाएं तो आप बारिश के मौसम में लाएं, इनके सीड भी आप बारिश के मौसम में ही ग्रो करें और इनकी कटिंग भी बारिश के मौसम में ही लगानी चाहिए। गर्मियों में कुछ टिप्स हम फॉलो करके इस पौधे को काफ़ी हरा भरा रख सकते हैं। जैसे ही विंटर ख़त्म होती है तो हम देखेंगे कोहरे की वजह से हमारे पौधे की जो पत्तियां, जो ब्रांचेस होती हैं, काफ़ी सूख जाती हैं। तो गर्मियां स्टार्ट होते ही इन ब्रांचेस को सबसे पहले कट करके हटा देना चाहिए। सर्दियों में इसे कोहरे से बचा के रखना चाहिए, ऐसी जगह पे रखना चाहिए जहाँ एक दो घंटे की अच्छी सनलाइट आती हो, उस जगह इस पौधे के रखिए। और इस पौधे को आप हिलाएंगे इस तरह से तो पुरानी पत्तियाँ अपने आप झड़कर गिर जाएंगी और जो ब्रांचेस सूख गई हैं उन्हें कट करके हटा दीजिए। जैसे ही सर्दियाँ ख़त्म हो तो मोरपंखी के पौधे में सबसे पहला काम आप यही करिए, जो विंटर में पत्तियाँ ख़राब हो गई हों, ब्रांचेस ख़राब हो गई हों, तो उन्हें सबसे पहले कट करके हटाइए और कुछ दिन ऐसे ही रहने दीजिए। उसके बाद आप जैसे ही समर स्टार्ट हो तो इसमें एक ख़ास काम आपको करना होता है, वो होता है मल्चिंग का। और इसे कैसी जगह पे रखना होता है उसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है गर्मियों में। गर्मियाँ शुरू होने से पहले इसकी एक बार बहुत ही अच्छे से गुड़ाई भी कर दें। देखेंगे कि जब विंटर चल रही होती है तो हमारे पौधों की मिट्टी में एक लेयर सी जम जाती है, ग्रीन सी, और वो हमारे पौधों की जड़ों तक धूप और हवा नहीं पहुंचने देती है। तो जैसे ही समर स्टार्ट हो इस पौधे की गुड़ाई करनी सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है, ताकि हमारे पौधों की जड़ों तक अच्छे से हवा पहुंच सके, धूप पहुंच सके और पौधे की ग्रोथ अच्छे से हो सके। मल्चिंग हम किसी भी चीज़ से कर सकते हैं, या मूंगफली के छिलके ले सकते हैं या फिर आप कोकोनट के छिलके ले सकते हैं। इन दोनों चीज़ से आप मल्चिंग कर सकते हैं और आपके पास अगर कोकोपीट है तो उससे भी आप मल्चिंग कर सकते हैं। गर्मियों में जब भी इसकी मल्चिंग करें तो सबसे पहला काम इसका गुड़ाई का है। गुड़ाई अच्छे से कर लें, इसके बाद मल्चिंग करें। सर्दियों में इस पौधे को आप डायरेक्ट सनलाइट में रखें और गर्मियों में आप इसे इनडायरेक्ट सनलाइट में रखें। ऐसी जगह पे रखें जहां केवल मॉर्निंग की अच्छी धूप आती हो या फिर अच्छी रोशनी में इसे रखें तो बहुत ही अच्छे से ये पौधा चलता है।
बहुत ज़्यादा तेज़ धूप की इस पौधे को ना तो सर्दियों में ज़रूरत होती है, ना ही गर्मियों में। पौधे पे जब भी वाटरिंग करें गर्मियों में तो स्प्रे वाटरिंग करें। इससे ये होता है कि इस पर जो धूल मिट्टी इनकी पत्तियों पे जम जाती है, उससे स्प्रे वाटरिंग करने से बहुत ही साफ़ हो जाती हैं इनकी पत्तियाँ, काफ़ी अच्छी ग्रोथ करती हैं और इनकी पत्तियाँ खुलकर सांस लेती हैं तो बहुत ही अच्छी ग्रोथ होती है, नई नई ब्रांचेस निकलनी स्टार्ट हो जाती है। अगर स्प्रे वाटरिंग आप नहीं करते हैं तो आप देखेंगे आपकी पत्तियों की जो टिप्स हैं छोटी छोटी सी वो ब्राउन हो जाती हैं। गर्मियों में स्प्रे वाटरिंग इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। इससे आपका पौधे बहुत ही अच्छी ग्रोथ करते हैं और पत्तियाँ काफ़ी चमकदार रहती हैं। आप देखेंगे स्प्रे वाटरिंग करने के बाद बहुत ही जल्दी इसमें नई ग्रोथ स्टार्ट होती है और पौधा आपका घना होने लगता है। टाइम टाइम पे जब भी इनकी पत्तियाँ सूख जाएँ, गर्मियों में ये प्रॉब्लम आ जाती है कि इनकी जो पुरानी पत्तियाँ हैं वो सूख जाती हैं तो उन्हें हटाते रहें। जब बारिश हो तो इन्हें बारिश का पानी ज़रूर दें। एक दो घंटे की अगर बारिश हो रही है तो इन्हें बारिश के पानी में ज़रूर नहलाएँ और अगर बारिश का पानी अगर पॉट में आपके भर जाता है तो उसे ज़रूर निकाल दें और बारिश में टाइम टाइम पे इनके ड्रेनेज होल चेक करते रहें ताकि पानी इनके पॉट में ना रुके और आपके पौधे की बिल्कुल जड़ें ना सड़ें। गर्मियों में इसको पानी से नहलाएँ, लेकिन बारिश में इसको केवल बारिश के पानी से ही नहलाएँ, वो उसके लिए काफ़ी अच्छा रहता है। बारिश के पानी में नहलाने से आपके पौधे की ग्रोथ काफ़ी बढ़ जाती है, ग्रीनरी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। तो जब भी बारिश हो तो इन्हें बारिश का पानी ज़रूर दें, लेकिन ज़्यादा बारिश के पानी में इन्हें नहीं रखना चाहिए क्योंकि इनकी जड़ें सड़ जाती हैं तो ये पौधा मरने लगता है और इनकी पत्तियाँ ब्राउन होने लगती हैं। तो अगर आपके पौधे में ये प्रॉब्लम आ जाती है बारिश में रहने की वजह से आपके पॉट में पानी रुकने लगता है, पत्तियाँ मुरझाने लगती हैं या आपका आपको पौधा लगता है कि ख़राब हो रहा है तो तुरंत इनकी रिपॉटिंग कर दें, मिट्टी चेंज कर दें बारिश में। ऐसा ऐसी मिट्टी बनाएँ जिसमें पानी बिल्कुल ना रुके और सैंड की मात्रा ज़्यादा लें, दो हिस्सा सैंड लें, एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा कंपोस्ट। ऐसी मिट्टी में अपने पौधे को शिफ्ट करें, इससे आपका पौधा बहुत अच्छी ग्रोथ करेगा, मरने से बच जाएगा। गर्मियों में अगर आप इसको खाद देना चाहते हैं तो इसके लिए गोबर की खाद सबसे अच्छी रहती है। तो आप थोड़ी सी गुड़ाई करके गोबर की खाद दें तो इससे आपके पौधे की ग्रीनरी बनी रहती है, आपका पौधा काफ़ी हेल्दी रहता है, काफ़ी हरा भरा रहता है। बात कर लेते हैं वाटरिंग की, तो इसमें वाटरिंग कब करनी होती है, स्प्रे वाटरिंग करनी हो या फिर बारिश में नहलाना हो, इसको बारिश में तभी नहलाएँ या स्प्रे वाटरिंग इसमें तभी करें जब इसकी ऊपरी लेयर सॉइल की बिल्कुल ड्राई हो, क्योंकि इस पौधे को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। कम पानी में भी ये काफ़ी ग्रीन रहता है, हरा भरा रहता है। तो जब भी आप देखें स्प्रे वाटरिंग करने के बाद जब सॉइल ड्राई हो जाए, सूखी सूखी सी लगे, तभी इसे स्प्रे वाटरिंग करें गर्मियों में। और जब बरसात स्टार्ट हो जाए तो आप देख लें आपके पौधे की मिट्टी बिल्कुल सूखी है, तभी इसको पानी से नहलाएं, अदरवाइज़ पानी ना दें वरना आपका पौधा ख़राब हो सकता है।
इसमें ये प्रॉब्लम आती है कि कभी-कभी धूप नहीं निकलती है, बारिश होती रहती है, तो इसे आप ऐसी जगह पे रखें जहाँ बारिश का पानी इस पे ज़्यादा ना पहुँचे और जैसे ही धूप निकले गुड़ाई करके इसको धूप ज़रूर दिखाएँ। इससे आपका पौधा काफ़ी हेल्दी रहेगा और बारिश के पानी से ये ख़राब नहीं होगा। और अगर ये खुले में रखा है, बारिश का पानी से भर जाता है, तो इसके पॉट में बिल्कुल भी बारिश का पानी ना रुकने दे, उसे टाइम टाइम पे निकालते रहें और धूप निकले तो गुड़ाई ज़रूर कर दे। तो ये सब चीज़ें करने से आपका पौधा काफ़ी हेल्दी रहेगा, बारिश हो या गर्मी हरा भरा रहेगा, कभी भी ख़राब नहीं होगा। तो इन सब बातों का ज़रूर ध्यान रखें, मल्चिंग का, वाटरिंग का और खाद का। ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती है। अगर साल में आप इसे एक बार भी खाद दे देते हैं तो वो भी काफ़ी होती है इसके लिए। गोबर खाद सबसे ज़्यादा बेस्ट रहती है। तो आप इन सब काम को करके अपने Morpankhi plant को हरा भरा रख सकते हैं। आपका पौधा कभी ख़राब नहीं होगा, कभी सूखेगा नहीं, चाहे बारिश हो या गर्मी। तो इन सब टिप्स को फॉलो करिए और अपने पौधे को हरा भरा रखिए। जब भी इनसे नए पौधे तैयार हों तो इनके सीड आप देखेंगे जब ब्लैक ब्लैक से इनके सीड हो जाए तो उन्हें आप ज़रूर बारिश में ग्रो करिए। इससे बहुत सारे नए नए पौधे तैयार हो जाएंगे। के बीज काफ़ी हार्ड होते हैं तो उन्हें एक बार पानी में ज़रूर भिगो लें। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब।